आपने एक चीज़ हमेशा stock market के अंदर ऑब्जर्व करी होगी और वो चीज़ ये है कि जब भी कोई स्टॉक ASM या GSM list के अंदर आ जाता है तो उसका प्राइस जो है वो अचानक से नीचे की तरफ गिरने लगता है। ऐसा क्यों होता है, ये ASM GSM list क्या है, इसका इम्पैक्ट कैसा पड़ता है स्टॉक के प्राइजेस के ऊपर, ये हम बात करने वाले हैं आज के इस वीडियो में। अगर आप एक इन्वेस्टर हैं या आप एक ट्रेडर हैं तो आपको क्या करना चाहिए अगर कोई एक स्टॉक ASM या GSM list के अंदर आ जाता है, यही हम बात करेंगे इस वीडियो में। तो दोस्तों प्लीज़ हिट लाइक बटन अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगे तो it will indicate to me that कि मुझे इस टाइप के वीडियोस बनाने चाहिए, and subscribe to our channel इस टाइप के वीडियोस देखने के लिए। तो अब हम सबसे पहले बात करते हैं कि what is ASM and GSM list. तो इस ASM और GSM list में हम सबसे पहले ASM को लेते हैं। ASM का फुल फॉर्म है एडिशनल सर्वेलेंस मेजर्स। इसके अंदर उन स्टॉक्स को डाला जाता है जहां पे SEBI को लग रहा है कि स्टॉक के प्राइजेस के अंदर मैनिपुलेशन हो रहा है, जो स्टॉक के प्राइजेस हैं उन्हें आर्टिफिशियली इन्फ्लेट करने की कोशिश करी जा रही है ताकि जो retail investors हैं वो फंस जाएं। तो जब भी SEBI को ऐसा लगता है कि यार प्राइजेस बहुत ज़्यादा बढ़ रहे हैं और ये एकदम आउट ऑफ सिंक है कंपनी के फाइनेंशियल परफॉर्मेंस से, तो SEBI क्या करती है कि उस कंपनी के स्टॉक को डाल देती है ASM list में। अब ये ASM जो लिस्ट है इसमें भी काफ़ी सारी कैटेगरीज होती हैं, बेसिकली चार स्टेजेस होती हैं जिसके अंदर सारे ASM list के स्टॉक्स आते हैं। तो जो ASM list है इसमें अच्छी कंपनीज भी हो सकती हैं, बुरी कंपनीज भी हो सकती हैं। तो ASM list में बेसिकली अगर कोई स्टॉक को डाल दिया जाता है तो उसमें दो चीज़ें हो जाती हैं। पहली चीज़ ये है कि उसमें मार्जिन ट्रेडिंग को ख़त्म कर दिया जाता है। मतलब जब भी हम इंट्राडे ट्रेडिंग करते हैं तो आपको पता है हमें मार्जिन मतलब लेवरेज मिलता है, जिससे हम कम पैसे को लगा के ज़्यादा पैसों के स्टॉक खरीद सकते हैं, सौ रुपये को लगा के पाँच सौ रुपये के स्टॉक खरीद सकते हैं। तो ये जो लेवरेज है ना ये एकदम ही ख़त्म कर दी जाती है। तो लेवरेज ख़त्म होने से क्या होता है कि इंट्राडे ट्रेडिंग बिल्कुल कम हो जाती है, उसमें लिक्विडिटी चली जाती है स्टॉक के अंदर से। और दूसरी चीज़ दोस्तों SEBI ये करती है कि SEBI पाँच परसेंट की अपर सर्किट और लोअर सर्किट की लिमिट लगा देती है। मतलब एक दिन में जो स्टॉक का प्राइस है वो पाँच परसेंट ही ऊपर जा सकता है, पाँच परसेंट ही नीचे जा सकता है, इससे ज़्यादा ऊपर या नीचे नहीं जा सकता। तो ये जो अपर सर्किट, लोअर सर्किट और ये जो मार्जिन ट्रेडिंग है, इन दोनों चीज़ों को लगाने का यही मतलब है कि जो स्टॉक के प्राइजेस है ना उनमें एक स्टेबिलिटी लाई जाए, मतलब स्टॉक के प्राइजेस एकदम से ऊपर या नीचे की तरफ ना जाए। तो ASM list में अगर किसी स्टॉक को डाला जाता है तो SEBI का एक ही मकसद होता है, वो ये होता है कि जो स्टॉक की वोलेटिलिटी है उसको कम किया जा सके और जो फ्लक्चुएशन हो रहे हैं उनको एकदम ख़त्म किया जा सके। तो ये हो गई हमारी ASM list. अब अगर हम बात करें GSM list की, तो GSM का मतलब होता है
क्रेडिट सर्वेलेंस मेजर्स।
और GSM list में बेसिकली उन स्टॉक्स को डाला जाता है जो कि पेनी स्टॉक्स हैं या इलिक्विड स्टॉक्स हैं, और GSM list में पेनी स्टॉक्स को तभी डाला जाता है जब उनके जो प्राइजेस है ना उनमें बहुत ही ज़्यादा एब्रप्ट मूवमेंट हो रहा हो। मतलब एक महीने में मान लीजिए तीन चार सौ परसेंट स्टॉक के प्राइजेस बढ़ गए, हर दिन पाँच पाँच परसेंट के अपर सर्किट लग रहे हैं और जो कि बिल्कुल आउट ऑफ सिंक है कंपनी के फाइनेंशियल परफॉर्मेंस से। तो जब भी ऐसी चीज़ होती है ना तो SEBI क्या करती है कि स्टॉक को GSM list के अंदर डाल देती है। अब हमने यहाँ पे ये तो बात कर ली कि ASM और GSM list क्या होती है, लेकिन ASM GSM list में अगर कोई स्टॉक को डाल दिया जाए तो उसका इम्पैक्ट क्या होता है, चलिए उसको समझते हैं। तो अगर आप एक ट्रेडर हैं और उन स्टॉक्स में ट्रेड कर रहे हैं जो कि ASM और GSM list में आ चुके हैं, तो मेरे ख्याल से आपको अपनी पोजीशन लिक्विडेट कर देनी चाहिए एज अ ट्रेडर, क्योंकि एक ट्रेडर को मोमेंटम चाहिए होता है स्टॉक के प्राइजेस में, और ASM और GSM list में जब कोई स्टॉक आ जाता है तो वो मोमेंटम एकदम से चला जाता है, वो लिक्विडिटी एकदम से चली जाती है। तो इसी वजह से हमें उन स्टॉक्स को नहीं खरीदना चाहिए, अवॉइड करना चाहिए एज अ ट्रेडर जो कि ASM और GSM list में है। और अगर हम बात करें investors की, तो investors को क्या करना चाहिए वो मैं आपको बताता हूँ। तो investors को दोस्तों GSM list वाले जो स्टॉक्स हैं ना उनको तो टोटली अवॉइड कर देना चाहिए। अगर कोई स्टॉक GSM list में है, इसका मतलब ये है कि उसमें बहुत बड़ी वार्निंग है, मतलब बहुत ज़्यादा खतरा है, तो GSM list वाले स्टॉक्स में डेफिनेटली इन्वेस्ट नहीं करना चाहिए। लेकिन अगर हम बात करें ASM list की, तो ASM list में कुछ ऐसे स्टॉक्स हैं जिनके फंडामेंटल्स बहुत अच्छे हैं। जैसे कि अगर मैं बात करूं टाटा मोटर्स की, तो टाटा मोटर्स के फंडामेंटल्स अभी बहुत अच्छे हैं, एफएल इंडिया के फंडामेंटल्स बहुत अच्छे हैं, इक्विटास होल्डिंग के फंडामेंटल्स बहुत अच्छे हैं। लेकिन ये जो सारी कंपनीज हैं ये सारी की सारी अभी ASM list में चल रही हैं करंटली, लेकिन फंडामेंटल्स अच्छे हैं। तो हमें एज एन इन्वेस्टर ये नहीं देखना है कि स्टॉक ASM list में है कि नहीं, हमें ये देखना है कि कंपनी के फंडामेंटल्स कैसे हैं, हमने क्या प्राइस पे ख़रीदा है। तो हमें अपना fundamental analysis करना चाहिए और इन सारी चीज़ों पे ध्यान नहीं देना चाहिए अगर आप एक इन्वेस्टर हैं तो। तो ASM list पे ध्यान देने की ज़्यादा ज़रूरत नहीं है, लेकिन अगर कोई स्टॉक GSM list में है तो आपको डेफिनेटली उसको अवॉइड करना चाहिए as a trader as well as as an investor. तो ये था आज का वीडियो ASM और GSM list के ऊपर। तो please like and subscribe to our channel अगर आप इस टाइप की वीडियोस देखना चाहते हैं तो। Thank you for watching this video. मिलेंगे अगले वीडियो में।